नमस्कार दोस्तों, मैं विजय आप सभी का हमारे YouTube channel chart trade पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो इस वीडियो के अंदर nifty व bank nifty के chart के एनालिसिस करने वाले हैं कि अब इनों के अंदर क्या हो सकता है। अब देखिए, फिलहाल nifty की अगर हम बात करेंगे ना, तो हमने जितने भी nifty की जो हम वीकली एनालिसिस करते हैं ना, उसके अंदर हमने बता रखा है कि nifty एक हमारे कुछ इस तरह से देखिए चैनल के अंदर काम कर रहा है। तो मैं यहाँ पे चैनल बना लेता हूँ। nifty का फिलहाल ये चैनल है और यहाँ पे अगर आप देखेंगे जो ऊपर वाली ट्रेंड लाइन है ये रेजिस्टेंस का काम कर रही है, ये वाली ट्रेंड लाइन ये सपोर्ट का काम कर रही है। तो ये जो गिरावट आई nifty की, हमने टेलीग्राम पे भी अपडेट, अपडेट कर दिया था कि गिरावट कहाँ तक आ सकती है। चौथी बार जाके देखिए ठीक इसी ट्रेंड लाइन के पास में जाके यहाँ पे डोजी कैंडल बनाई है हमारी nifty ने, जो हमें पूरी उम्मीद थी कि ये जो गिरावट है ना ये 16,800 तक आ सकती है और यहीं से इसके अंदर बाउंस बैक होने वाला है। ठीक वैसा ही हमारा nifty के अंदर यहाँ पे हुआ है। और अगर मैं यहाँ पे रेजिस्टेंस की बात करूंगा तो देखिए ये ट्रेंड लाइन किस तरह से यहाँ पे रेजिस्टेंस लगातार लेती हुई जा रही है। अब दोबारा फिर से ये ट्रेंड लाइन का हमारा nifty के अंदर टारगेट रहने वाला है। अब देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे nifty का एक सपोर्ट जोन बना दिया है। जो सपोर्ट जोन है ना वो हमारे पास में यहाँ पे 16,800 का समझ सकते हैं। यहाँ पे ये रेजिस्टेंस था, ये देखिए ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट के बाद में ये जो रेजिस्टेंस था यहाँ पे सपोर्ट बनाए और एक तो इस ट्रेंड लाइन का यहाँ पे देखिए सपोर्ट आ रहा था, ऊपर से ये हमारे पास इस जो रेजिस्टेंस था वो जो सपोर्ट का जोन था ना वो यहाँ पे आ रहा था। तो इस तरह से जो 16,800 है वो हर्डल बन रहा था nifty के लिए। तो ठीक इसी जगह से यहाँ पे nifty ऊपर की तरफ गया है क्योंकि यहाँ पे तगड़ा सपोर्ट था 16,800 पर। अगर देखिए दोस्तों 16,800 यहाँ से ब्रेकडाउन हो जाती है ना तो फिर nifty के अंदर हमको और गिरावट देखने को मिलेगी। तो जो आज डोजी कैंडल बनाई है तो उम्मीद है इसका जो लो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब जरा हम candlestick pattern को समझने की कोशिश करेंगे। आप पिछले दो दिन से देख रहे होंगे मार्केट के अंदर क्या हो रहा है। मार्केट खुलने के बाद में जबरदस्त गिरावट देखने को मिल रही है और मार्केट बंद होते होते nifty के अंदर फिर रिकवरी देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे जो देखेंगे तो ये हमारे पास डोजी कैंडल बनी है, लॉन्ग लेग डोजी कैंडल कह सकते हैं। इसके बाद जो ये जो कैंडल है ये फ्राइडे की है, ये हमारे पास एक dragon fly doji candlestick pattern हो चुका है। इन दोनों कैंडलों के अंदर आप देखेंगे, थोड़ा मार्केट में जाके देखेंगे कि मार्केट गैप अप ओपन हुआ है, उसके बाद यहाँ पे गिरावट आई है और मार्केट बंद होते होते यहाँ पे वापस से रिकवरी होके अपने लगभग जहां ओपन हुआ था मार्केट वहीं पे जाके क्लोजिंग देखने को मिल रही है। तो ये दो कैंडल है ना, ये हमको क्या संकेत दे रही है कि हो ना हो मार्केट के अंदर मुझे ऐसा लग रहा है 16,800 का सपोर्ट, टेन लाइन का सपोर्ट था, तो यहाँ से बायर फिर से एक्टिव हो रहे हैं। अगर बायर एक्टिव नहीं होते ना तो दोस्तों जो लास्ट मार्केट बंद होते होते ये जो रिकवरी आई है ना, आप इन तीन कैंडल को देखिए, इन तीन कैंडल के अंदर कहीं पे भी जो मार्केट का लो था ना, ठीक वहीं पे जाके क्लोजिंग हुई है। इस वाली कैंडल को देखिए, इस वाली को देखिए और इस वाली को देखिए, इन तीनों कैंडलों के अंदर मार्केट का जो लो था क्लोजिंग हमको वहीं देखने को मिली है। लेकिन पिछली दो कैंडल के अंदर अगर आप समझेंगे तो लो से रिकवरी देखने को मिली है, वो भी मार्केट बंद होते होते, ठीक है। तो ये हमको लग रहा है कि बायर अब धीरे धीरे nifty के अंदर एक्टिव हो रहे हैं। अगर हम टारगेट की बात करेंगे तो देखिए जो पहला टारगेट है ना, जो सोलह हजार सॉरी सत्रह हजार चार सौ की हम बहुत पहले बता चुके हैं, इंपॉर्टेंट सपोर्ट था सत्रह चार सौ का, ये ब्रेकडाउन हो जाएगा तो सोलह आठ सौ का टारगेट था जो हमारा आ चुका। तो अब यहाँ से nifty में एक उछाल बनता है, टारगेट पहला टारगेट सत्रह हजार चार सौ का, सत्रह चार सौ के बाद में अगला जो महत्वपूर्ण जो टारगेट है ना वो सत्रह हजार आठ सौ का, जो अभी बहुत दूर की बात है, ठीक है, जब तक तो हम अगला वीक का हमारा वीडियो भी आ जाएगा। और आपका स्टॉप लॉस क्या रहेगा, ये जो डोजी कैंडल बनाई है इसके लो के नीचे का एसएल रखना है, और अगर इसके नीचे निकल जाता है nifty तो और गिरावट देखने को हमको मिल सकती है। और उसके बाद में होगा क्या कि इन दो कैंडलों के अंदर जो बायर ने कोशिश करी है मार्केट को ऊपर ले जाने की, वो बायर यहाँ से फिर से फेल हो जाएंगे और सेलर मार्केट के अंदर एक्टिव हो जाएंगे दोबारा, और फिर nifty को यहाँ पे नीचे की तरफ ले जाएंगे। तो इस तरह से अगले सप्ताह हमारा nifty का नजरिया रहेगा। सत्रह हजार चार सौ इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, ये पहला टारगेट, उसके बाद ये वाला टारगेट अगर आ जाता है तो। तो अब चलिए हम bank nifty के chart की एनालिसिस और कर लेते हैं। अब देखें ये हमारे पास में nifty bank का chart है, nifty bank का एक डे chart है। इस डे chart के अंदर हमारा जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है ना वो है हमारे पास में लेवल उनचालीस हजार छह सौ का। इस उनचालीस हजार छह सौ की देखेंगे ना तो ये सपोर्ट रहा, और ठीक यहाँ पे एक डोजी कैंडल बनी थी, इस डोजी के ऊपर हमने टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया था और जो टारगेट दिया था वो इकतालीस हजार आठ सौ के आसपास का दिया था, जो टारगेट यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो TELEGRAM CHANNEL के साथ जुड़ना चाहते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहां जाके आप ऐड हो सकते हैं। इकतालीस हजार आठ सौ इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, वो क्यों रेजिस्टेंस है देख सकते हो, ये रेजिस्टेंस रहा, ब्रेकआउट हुआ, ये यहाँ पे सपोर्ट बनाए, फिर ब्रेकडाउन हुआ, तो ये लगातार दो बार रेजिस्टेंस ले चुका है हमारा। बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है हमारा, वो है इकतालीस हजार आठ सौ के आसपास, बीस तीस चालीस पॉइंट प्लस ऊपर नीचे हो सकते हैं। और अब सपोर्ट की बात कर रहे थे, वो था उनचालीस हजार छह सौ का। एक चीज और देखेंगे कि हमारे जो nifty के सभी स्टॉक है ना वो सभी सपोर्ट पे खड़े हुए हैं, लेकिन bank nifty ने यहाँ पे इस सपोर्ट को ब्रेकडाउन देने की कोशिश करी है, लेकिन ये फेल हो चुका। और यहाँ पे एक स्पिनिंग बॉटम कैंडल, उसके बाद एक हैमर कैंडल बनी है, जिसके बारे में अभी हम आगे एनालिसिस करने वाले हैं। तो हम nifty के जो जितने भी महत्वपूर्ण स्टॉक हैं वहां पे जाके आप देखेंगे सभी स्टॉक अपने सपोर्ट के पास खड़े हुए, जो ये संकेत दे रहे हैं हमको कि nifty यहाँ से और नीचे जाने वाली नहीं है, सॉरी nifty बोल रहा हूँ, bank nifty और नीचे जाने वाली नहीं है, यहाँ से ऊपर जा सकती है, क्योंकि सभी स्टॉक सपोर्ट पे खड़े। अगर उन स्टॉक का सपोर्ट ब्रेक हो जाएगा तो हो सकता है nifty के अंदर फिर हमको ये वाले लेवल देखने को।
तो देखिए candlestick pattern समझने की कोशिश करेंगे। ये chart के बॉटम पे सपोर्ट के पास पे हमारे पास में यहाँ पे ये जो कैंडल बनी है, ये एक स्पिनिंग बॉटम कैंडल बनी है और फ्राइडे के दिन जो कैंडल बनी है वो हमारे पास एक हैमर कैंडल बनी है। तो जिस तरह से भी हमने nifty के chart में देखा कि उसमें भी तीन कैंडलों के अंदर जो लो था उस लो के पास मार्केट बंद हुआ है, लेकिन पिछले दो दिन के अंदर मार्केट के अंदर गिरावट के बाद में एक रिकवरी देखने को मिली है। जिस तरह से यहाँ पे देख सकते हो डोजी कैंडल मिली, डोजी के हाई के बाद में हमारा ये टारगेट इसने कंप्लीट किया। तो फिर से हमको यहाँ पे स्पिनिंग बॉटम हैमर बनी है। अब जो मुझे ऐसा लगता है bank nifty के अंदर जो अब टारगेट आएगा ना, पहला टारगेट वो आएगा हमको चालीस हजार जो छह सौ का है ना, ये वाला टारगेट चालीस छह सौ का हमारा पहला टारगेट रहेगा bank nifty के अंदर। और चालीस छह सौ के बाद में फिर ये वाला जो टारगेट है इकतालीस हजार आठ सौ के आसपास का, ये हमारा इसके अंदर सेकंड टारगेट रहने वाला है। एक मिनट में लेवल देख लेता हूँ, इकतालीस हजार आठ सौ ही है ना, हाँ इकतालीस हजार आठ सौ छह सौ के आसपास का आप लेवल समझ लीजिए, है ना। तो जो पहला टारगेट है वो हमारा ये चालीस हजार छह सौ का, सेकंड टारगेट ये इकतालीस हजार छह सौ का। कुछ ये टारगेट हमारे bank nifty के अंदर रहेंगे। एसएल रहेगा हमारा स्पिनिंग टॉप कैंडल के लो के नीचे का। तो एक उम्मीद है कि यहाँ से bank nifty के अंदर एक रिकवरी आ सकती है। तो चलिए कुछ मेजर स्टॉक देख लेते हैं वो किस तरह से सपोर्ट पे काम कर रहे हैं। सबसे पहले हमारे पास में hdfc bank का chart है। hdfc bank के chart में देखेंगे ये ट्रेंड लाइन है, ये एक हमारा सपोर्ट का काम कर रही है और इसके साथ में हमारा जो ये लेवल है पंद्रह हजार पच्चीस के, सॉरी पंद्रह हजार बोल दिया, आप पंद्रह सौ पच्चीस का लेवल समझ लीजिए। ये रेजिस्टेंस था, ये रेजिस्टेंस यहाँ पे गैप बना, ठीक, अब यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रहा है। तो ये जो पंद्रह सौ पच्चीस के आसपास का लेवल ना, ये हर्डल है hdfc bank के लिए। क्यों है? ये सपोर्ट हो गया इस ट्रेंड लाइन का, और ये जो ट्रेंड लाइन है ना, इसका यहाँ पे देखेंगे तो एक बार, दो बार, तीन बार सपोर्ट हो चुका है, तो चौथी बार फिर से सपोर्ट है। तो इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे खड़ा है hdfc bank. अगर यहाँ से ब्रेकडाउन होता है तो निश्चित तौर पे हमको bank nifty के अंदर भी गिरावट देखने को मिल सकती है। और यहाँ पे देख सकते हो एक हमको है ना राउंडिंग टॉप chart pattern बनता हुआ नजर आ रहा है। तो पंद्रह सौ पच्चीस बहुत महत्वपूर्ण लेवल है hdfc bank के लिए। अब अगला chart है वो है हमारे पास में sbi bank का। एस बैंक के लिए पंद्रह सौ दस रुपए का जो लेवल है इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। ये सपोर्ट रहा हमारे पास, दो सपोर्ट ये रहा, तीन, चार, और ठीक इसी लेवल पे सपोर्ट ले चुका है। अभी आपने देखो bank nifty का chart देखा था, bank nifty support के लेवल से नीचे निकल चुका था, लेकिन स्टॉक हमारे महत्वपूर्ण सपोर्ट के लेवल से नीचे नहीं निकले। और यहाँ पे sbi bank को देखेंगे तो यहाँ पे एक बॉक्स पैटर्न बना लिया है। ऊपर की तरफ है हमारे पास पाँच सौ सत्तर की, नीचे की तरफ है हमारे पास पाँच सौ दस रुपए की। इस साठ रुपए की रेंज के अंदर हमारा यहाँ पे sbi bank काम कर रहा है, तो ये भी सपोर्ट के पास में है। अगला स्टॉक है हमारे पास एक्सिस बैंक का। एक्सिस बैंक के लिए जो आठ सौ रुपए का जो लेवल है वो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था। आप देख सकते हो ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस, यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ तो इस लेवल को देखिए रिटेस्ट करने के लिए आ चुका है। तो hdfc bank भी अपने सपोर्ट के लेवल के पास में खड़ा हुआ है, तो इस सपोर्ट के लेवल का ये भी होल्ड करेगा। तो आप देख चुके हैं, हमने अभी hdfc bank का देखा, sbi का देखा और एक्सिस बैंक का देखा, तीनों स्टॉक अपने सपोर्ट के पास में काम कर रहे हैं। अगला chart है हमारे पास कोटक बैंक का। कोटक बैंक के लिए जो सोलह सौ से लेके 1650 का लेवल है, वो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है हमारे पास में। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे कितना बार बार इसी लेवल का यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है। तो कोटक बैंक फिर से इसी लेवल पे आ चुका है, तो कोटक बैंक भी अपने सपोर्ट के पास काम कर रहा है। तो हमने देखिए सभी बैंक के स्टॉक के chart देखे, यहाँ पे सभी अपने सपोर्ट के पास काम कर रहे हैं। तो हमको क्या संकेत दे रहे हैं कि इस समय nifty में बॉटम बनना चाहिए, क्योंकि जितने भी मेजर स्टॉक है bank nifty के अंदर वो सभी सपोर्ट के पास काम कर रहे हैं। अगर इन सब में यहाँ से सपोर्ट ब्रेक हो जाता है, ब्रेक डाउन हो जाता है, तो भैया nifty के अंदर, bank nifty के अंदर हमको गिरावट देखने को मिल सकती है। और नहीं तो यही जो लेवल है, बेस्ट लेवल है bank nifty का यहाँ से बॉटम बनने का। तो उम्मीद करता हूँ ये जो वीडियो बनाया गया है दोनों की chart की एनालिसिस के लिए, अगर पसंद आए तो जरूर।